दोस्तों नमस्कार, ये है Margdarshan For Civil Services, मैं अनुराग चौधरी। दोस्तों आज की वीडियो में आप पढ़ेंगे UP Board की छठवीं कक्षा के भूगोल पृथ्वी और हमारा जीवन का अध्याय पाँच मानचित्रण। इस अध्याय में आप जानेंगे मानचित्र क्या है, इसकी आवश्यकता या उपयोगिता क्या है, मानचित्र के प्रकार कौन से हैं, मानचित्र के प्रमुख घटक कौन से होते हैं, मानचित्र में संकेतों का प्रयोग किस प्रकार किया जाता है और मानचित्र का अध्ययन कैसे करते हैं, इन सभी के संबंध में। अंत में हम इस अध्याय से संबंधित अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व करेंगे जो छठवीं कक्षा के विद्यार्थियों के साथ प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए बहुत ही उपयोगी है। तो आइए शुरू करते हैं UP Board की छठवीं कक्षा की पुस्तक पृथ्वी और हमारा जीवन का अध्याय पाँच मानचित्रण। दोस्तों हम देश और दुनिया में स्थित सड़कों, रेलों, कस्बों, समुद्रों, द्वीपों आदि की जानकारी मानचित्र तथा ग्लोब के माध्यम से करते हैं कि ये दुनिया में या विश्व के किस स्थान पर स्थित हैं। हम पृथ्वी पर रहते हैं और इसलिए पूरी पृथ्वी को एक साथ नहीं देख सकते हैं। इसके लिए हम पृथ्वी से मिलती-जुलती आकृति का ग्लोब बनाते हैं। ग्लोब पर विश्व के सभी महाद्वीप और महासागर दिखाए जाते हैं जो हमें एक साथ नहीं दिखते। इसलिए ग्लोब से हम विश्व का मानचित्र तैयार करते हैं जिस पर हम पूरी दुनिया को एक साथ देख सकते हैं। तो मानचित्र या मैप क्या होता है? दोस्तों मानचित्र सामान्य रूप से पृथ्वी या उसके किसी भाग का चपटी सतह या समतल पर समान अनुपात में प्रदर्शन ये मानचित्र कहलाता है। मानचित्र पृथ्वी की सतह या किसी एक भाग के पैमाने की सहायता से खींचा गया एक चित्र होता है जो समतल पर यानी चपटी सतह पर होता है और इसे गोलाकार ग्लोब की सहायता से कागज पर बनाया जाता है। मानचित्र हमारे लिए कैसे उपयोगी हैं इसे जानना बहुत ज़रूरी है। दोस्तों मानचित्र आसानी से एक स्थान से दूसरे स्थान तक लाए और ले जाए जा सकते हैं। भूमि, सड़कें, रेल, कस्बे और गांव को ग्लोब की अपेक्षा मानचित्रों में अच्छी तरह दिखाया जा सकता है और हम विश्व का अथवा इसके किसी एक भाग का मानचित्र तैयार कर सकते हैं और इसमें हमें जो जानकारी चाहे उसे दिखा सकते हैं। आइए जानते हैं मानचित्र के कौन-कौन से प्रकार होते हैं। ये बहुत ही महत्वपूर्ण है दोस्तों मानचित्र के प्रकार जानना। तो मानचित्र के कौन-कौन से प्रकार हैं इसको जान लेते हैं। एक तो है दोस्तों भौतिक मानचित्र। तो भौतिक मानचित्र पृथ्वी के प्राकृतिक स्वरूप जैसे पर्वत, पठार, मैदान, नदी, महासागर आदि को दर्शाने वाले मानचित्र को फिजिकल मैप या भौतिक मानचित्र कहा जाता है।
राजनैतिक मानचित्र क्या होता है? तो राज्यों, नगरों, शहरों और गांवों तथा विश्व के विभिन्न देशों, राज्यों तथा उनकी सीमाओं को दर्शाने वाले मानचित्र को राजनैतिक यानी पॉलिटिकल मैप कहते हैं। थीमेटिक मानचित्र क्या है? तो कुछ मानचित्र विशेष जानकारियां प्रदान करते हैं, जैसे सड़क मानचित्र, वर्षा मानचित्र, वन तथा उद्योगों आदि के वितरण दर्शाने वाले मानचित्र। तो इस तरह के मानचित्र को थीमेटिक मानचित्र कहते हैं। एक मानचित्र है भू राजस्व मानचित्र। तो इन मानचित्रों में भूमि का बंटवारा, सिंचित क्षेत्र, विभिन्न प्रकार के भू उपयोग, कार्यालय, विद्यालय, अधिवास और औद्योगिक क्षेत्रों को दर्शाया जाता है। दोस्तों, गांव, कस्बा, जिला, राज्य और देश को भी मानचित्र में दर्शाया जाता है। गांव और कस्बे का मानचित्र गांव के कुछ व्यक्तियों के पास भी हो सकता है। अगर आप अपने गांव का मानचित्र अपने पास रखना चाहते हैं तो जिले के बंदोबस्त अधिकारी के पास एक प्रार्थना पत्र और मानचित्र बनाने की फीस जमा करके इसे प्राप्त कर सकते हैं। और एक चीज़ और जान लीजिए कि जब बहुत सारे मानचित्रों का एक साथ संग्रह पुस्तक के रूप में किया जाता है तो उसे एटलस कहते हैं। दोस्तों, क्या आपने कभी सोचा है कि मानचित्रों में कौन-कौन से घटक होते हैं जिनकी जानकारी मानचित्र को समझने के लिए आवश्यक होती है? तो देखिए, दिशा, दूरी और प्रतीक ये मानचित्रों के प्रमुख घटक हैं जिनकी जानकारी मानचित्रों के अध्ययन के लिए या मानचित्र को समझने के लिए ज़रूरी है। सबसे पहले आइए दिशा यानी डायरेक्शंस के बारे में जानते हैं। <clears throat> दोस्तों, बहुत पहले लोग लंबी लंबी दूरियां पैदल, घोड़ों, ऊंट, बैलगाड़ी आदि के सहारे तय करते थे। समुद्री नाविक नावों और जलयानों पर बैठकर सागर पार किया करते थे और लंबे चौड़े रेगिस्तान, घने जंगल या समुद्र के बीच वे अक्सर रास्ता भटक जाते थे। तब दिशा जानने के लिए वह सूर्य की मदद लेते थे। उसे उगता देखकर पूर्व और अस्त देखकर पश्चिम दिशा को पहचानते थे। यहाँ पर देखिए, उगते हुए सूर्य को देखकर हम ये ज्ञात कर सकते हैं कि सूर्य पूरब में उदित होता है और जो हिस्सा अगर जो हम सूर्य की ओर मुँह करके खड़े हों तो पीठ का हिस्सा जो है पश्चिम होता है। दोस्तों, लोग जो है ध्रुव तारे से दिशाएं मालूम करते थे और ये तारा हमेशा आकाश में उत्तर दिशा में रहता है और इसकी मदद से वे बाकी दिशाएं पहचान लेते थे। दक्षिणी गोलार्ध के लोग भी आसमान में चमकते तारों से दिशाओं का अनुमान लगाते थे और आजकल हम लोग दिग सूचक यंत्र, जिसको कि दिशा सूचक यंत्र कहते हैं, कंपास, इसकी सहायता से दिशाओं की जानकारी करते हैं। दिग सूचक यंत्र यानी कंपास की चुंबकीय सुई हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा में रुकती है। यहाँ पर आप दिग सूचक यंत्र और यहाँ पर भी दिग सूचक यंत्र का एक नमूना आपको दिया गया है। दिग सूचक यंत्र की सुई हमेशा उत्तर दक्षिण दिशा में ही रुकती है।
दोस्तों, मानचित्र पर तीर यानी एरो के द्वारा दिशाएँ दर्शाई जाती हैं। मानचित्रों में ऊपर की ओर उत्तर दिशा, नीचे की ओर दक्षिण दिशा, दाएँ हाथ की ओर पूरब दिशा और बाएँ हाथ की ओर पश्चिम दिशा होती है। इन चारों आधारभूत दिशाओं के ज्ञात होने से मध्यवर्ती दिशाएँ यानी उत्तर पूरब, दक्षिण पूरब, दक्षिण पश्चिम और उत्तर पश्चिम दिशाएँ आसानी से ज्ञात की जा सकती है। यहाँ पर आप देखिए, ये उत्तर है और यहाँ पर आपका दक्षिण है। उसके बाद दाहिने हाथ पे पूरब, बाएँ हाथ पे पश्चिम हो जाता है। और ये बीच के कोण जो हैं उत्तर पूरब, ये उत्तर दक्षिण पूर्व, यहाँ पर दक्षिण पश्चिम और ये उत्तर पश्चिम को दर्शाता है और इसे ही हम दिशा निर्देशक कहते हैं। दिशाओं के बाद दूरी बहुत ही महत्वपूर्ण है। दोस्तों, मानचित्र एक आरेखण होता है जो पूरे विश्व या उसके किसी एक भाग को छोटा करके कागज़ के एक पन्ने पर दर्शाया जाता है। अथवा ये कह सकते हैं कि मानचित्र छोटे पैमाने पर खींचे जाते हैं, लेकिन इसे इतनी सावधानी से छोटा किया जाता है कि स्थानों के बीच की दूरी का अनुपात वास्तविक रहे। और ये तभी संभव है जब कागज़ पर एक छोटी दूरी स्थल की बड़ी दूरी को प्रदर्शित करती हो। इसके लिए एक पैमाना या मापक चुना जाता है। दोस्तों, पैमाना या मापक क्या होता है? तो पैमाना स्थल की वास्तविक दूरी और मानचित्र पर दिखाई गई दूरी का अनुपात होता है। इसको समझने के लिए आप ऐसे समझ सकते हैं, यदि आपके घर और विद्यालय के बीच की दूरी 10 किलोमीटर है, जिसे मानचित्र पर 2 सेंटीमीटर से प्रदर्शित किया गया है, तो इसका अर्थ ये हुआ कि मानचित्र का एक सेंटीमीटर भूमि के 5 किलोमीटर को बताएगा। अब आपके रेखा चित्र का पैमाना होगा एक सेंटीमीटर बराबर 5 किलोमीटर। इसी प्रकार पैमाना किसी भी मानचित्र के लिए बहुत महत्वपूर्ण होता है। अगर आपको पैमाने की जानकारी है तो आप मानचित्र पर दिए गए किन्हीं दो स्थानों के बीच की दूरी का पता लगा सकते हैं। दोस्तों, मान लीजिए एक मानचित्र का मापक एक किलोमीटर, एक सेंटीमीटर बराबर सौ किलोमीटर है, दो स्थानों क और ख के बीच की दूरी पाँच सेंटीमीटर है, तो इन दोनों स्थानों के बीच की दूरी कितनी होगी? तो ये 500 किलोमीटर होगी। तो आप जान लीजिए दोस्तों कि इसी आधार पर मापक या पैमाने का निर्माण किया जाता है। एक महत्वपूर्ण तथ्य ये भी है कि मानचित्र में जो है संकेतों या प्रतीक का प्रयोग किया जाता है। हम मानचित्र में किसी निश्चित वस्तु को हूबहू रूप में हमेशा नहीं दर्शा सकते, जैसे भवन, बांध, वृक्ष, नदियाँ, घाटी, पठार आदि। इसके लिए इसको मानचित्र में दर्शाने के लिए संकेत यानी साइन, अक्षर, छाया, रंग, चित्र और रेखाओं का प्रयोग किया जाता है। ये प्रतीक कम स्थान में अधिक जानकारी प्रदान करते हैं और इन प्रतीकों के प्रयोग से मानचित्र को आसानी से समझा जा सकता है और इनका अध्ययन करना आसान होता है। अगर आप किसी विशेष क्षेत्र की भाषा को नहीं जानते और आप किसी से दिशाओं के बारे में नहीं पूछ सकते, तब आप इन चिन्हों की सहायता से मानचित्र से जानकारी प्राप्त कर सकते हैं।
मानचित्रों की एक विश्वव्यापी भाषा होती है जिसे सभी आसानी से समझ सकते हैं और इन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति है। ये रूढ़ प्रतीक हैं। कुछ रूढ़ प्रतीक जो हैं नीचे दिए गए चित्र में दर्शाए गए हैं, उससे आप समझ सकते हैं। आप जान लीजिए, जलाशय को नीले रंग से, पर्वत को भूरे रंग से, पठार को पीले रंग से और मैदानों को हरे रंग से दर्शाया जाता है। यहाँ पर कुछ प्रतीक और उनके अर्थ दिए गए हैं। देखिए, रेलवे लाइन, बड़ी लाइन, मीटर लाइन और रेलवे स्टेशन। यहाँ पर बड़ी लाइन और यहाँ पर मीटर लाइन और ये रेलवे स्टेशन का चिन्ह दिया गया है। सड़कों में पक्की सड़क डबल लाइन में और कच्ची सड़क इस तरह से डॉटेड है। सीमाओं में अंतर्राष्ट्रीय सीमा इस तरह से दी गई है और राज्य सीमा इस तरह से और जिला सीमा इस प्रकार से दर्शाई जाती है। नदी, कुआं, तालाब, नहर और पुल, तो ये नदी का चिन्ह है, ये कुआँ का, ये तालाब का और ये नहर का तथा ये पुल का चिन्ह दर्शाया गया है। और यहाँ पर देख सकते हैं आप मंदिर, गिरजाघर, मस्जिद और छतरी का ये निशान है। इसी तरह पीओ से पोस्ट ऑफिस, पीटीओ से पोस्ट ऑफिस और टेलीग्राफ ऑफिस और पीएस से पुलिस स्टेशन की जानकारी प्राप्त होती है। बस्ती इस तरह से दर्शाई जाती है, कब्रिस्तान को इस चिन्ह से प्रदर्शित किया जाता है और पेड़ों को पेड़ों के आकार में और घास को घासों की तरह प्रदर्शित किया जाता है। अब आइए जानते हैं योजना या खाका यानी प्लान के बारे में। कभी-कभी छोटे स्थान को विस्तार से दर्शाने की आवश्यकता होती है, इसके लिए एक योजना बनानी पड़ती है। एक योजना किसी भवन या कमरा, किसी छोटे क्षेत्र का खींचा हुआ बाह्य स्वरूप होता है, जैसे किसी घर, कक्षा या बाजार का खाका। इस प्रकार एक बड़े पैमाने वाले मानचित्र से बहुत सी जानकारियाँ प्राप्त होती हैं, जैसे किसी कमरे की लंबाई और चौड़ाई। रूपरेखा या स्केच कैसे बनाया जाता है, तो यदि कोई मानचित्र पैमाना बनाया गया है तो हम इससे निश्चित जानकारी प्राप्त कर सकते हैं। यदि हम किसी स्थान या मकान की स्थिति के विषय में जल्दी जानकारी देना चाहते हैं तो उसके लिए बिना माप के एक रूपरेखा खींचकर बता सकते हैं। एक ऐसी ही रूपरेखा दिए गए निर्देश के आधार पर बनाते हैं जिसमें उत्तर दिशा कागज में ऊपर की ओर होती है। दोस्तों, अगर हम मौखिक रूप से कोई बात अपने मित्र या कोई निर्देश अपने मित्र को बताएंगे तो वह मोड़ आदि भूल कर भूल कर सकता है, और यदि हम एक रूपरेखा मानचित्र खींचकर समझाते हैं तो कहीं से भी पहुंचने में सुविधा होगी। आप देखिए, मोहन ने श्याम को अपने घर जन्म दिवस पर आमंत्रित किया। इससे पहले मोहन के घर श्याम कभी नहीं गया था। मोहन ने कहा, विद्यालय के उत्तरी गेट से बाहर आने के बाद दाहिनी ओर मुड़कर मुख्य सड़क पर आ जाओ, फिर बाएं मुड़कर कुछ दूर चलोगे तो एक मंदिर मिलेगा। मंदिर के आगे बढ़ते जाओगे तो थोड़ी दूरी पर मकानों की कतार मिलेगी और यहीं पर एक चौराहा मिलेगा। वहाँ से तुम बाएं मुड़कर आगे आओगे तो एक बाजार मिलेगा। मेरा घर बाजार के दूसरे छोर पर है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, यहाँ पर विद्यालय है। विद्यालय से दाएं निकलकर एक मंदिर मिला। मंदिर से आगे बढ़ेंगे तो चौराहा है। चौराहे पर जाकर बाएं मुड़ना है तो एक बाजार मिलेगा कतारों में। उसके बाद बाजार के लास्ट में मोहन का घर है। और आप इस मानचित्र में आप नॉर्थ, साउथ, ईस्ट और वेस्ट इस तरह से प्रदर्शित करके देख सकते हैं। दोस्तों, मानचित्र का अध्ययन कैसे करें ये भी ज़रूरी होता है। हमारी जानकारी में होना चाहिए कि मानचित्रों का अध्ययन कैसे किया जाता है। दोस्तों, एक रूपरेखा मानचित्र में सही दूरी होना आवश्यक नहीं है। दिशाएं और दूसरे विवरण भी अस्पष्ट होते हैं, किंतु कभी-कभी हमें सही स्थितियों की जानकारी करनी पड़ती है। दिशा सूचक तीर मानचित्र के बाएं हाशिए पर बना रहता है, इसे उत्तर रेखा कहते हैं। इस रेखा के द्वारा हमें मानचित्र के दिशाओं की जानकारी का ज्ञान होता है। मानचित्र में सबसे ऊपर माप के लिए पैमाना या मापक रेखा दिया होता है। ये दो स्थानों के बीच की दूरी की माप में सहायता करती है। हमें मानचित्र में दो स्थानों के बीच की दूरी मापनी होती है, फिर हम पैमाना द्वारा वास्तविक दूरी ज्ञात कर लेते हैं। मानचित्र में संकेत या प्रतीक के माध्यम से विभिन्न प्रकार की वस्तुओं को प्रदर्शित किया जाता है और इन संकेतों की समझ के लिए मानचित्र अध्ययन बहुत ज़रूरी होता है। रिमोट सेंसिंग या सुदूर संवेदन क्या है? दोस्तों, सामान्यतः किसी दूर स्थित स्थान, वस्तु, घटना अथवा धरातल के बारे में बिना वहां गए सूचना अथवा जानकारी प्राप्त करना रिमोट सेंसिंग या सुदूर संवेदन कहलाता है। आधुनिक वैज्ञानिक संदर्भ में इसका तात्पर्य आकाश में स्थिति, किसी उपग्रह, वायुयान अथवा गुब्बारे से किसी स्थान, वस्तु, घटना अथवा धरातल की जानकारी एकत्र करना और उसे आंकिक संकेत यानी डिजिटल सिग्नल के द्वारा स्थान विशेष पर प्राप्त करना होता है। भौगोलिक सूचना प्रणाली क्या है? तो दोस्तों, सुदूर संवेदन द्वारा अनेक भौगोलिक जानकारियाँ जैसे सूचनाएं और आंकड़े प्राप्त होती हैं। इन सभी जानकारियों को कंप्यूटर के माध्यम से एकीकृत और समन्वित करते हुए उनका विश्लेषण किया जाता है और इस प्रकार विश्लेषण के द्वारा पुनः नए निष्कर्ष और सूचनाएं प्राप्त करना भौगोलिक सूचना प्रणाली यानी G I S global geographical in geographical information system कहलाता है। आंकिक मानचित्र के बारे में जानते हैं तो दोस्तों, कंप्यूटर की सहायता से मानचित्र का निर्माण करना आंकिक या कंप्यूटर मानचित्रण कहलाता है और आजकल मानचित्र कंप्यूटर की सहायता से भौगोलिक सूचना प्रणाली यानी जीआईएस द्वारा निर्मित किए जाते हैं।
जीआईएस द्वारा सूचनाओं का संचालन, एकत्रीकरण और विश्लेषण किया जाता है। किसी स्थान की समस्या के समाधान अथवा कोई योजना बनाने के लिए कई तरह की जानकारियों की आवश्यकता होती है और इन जानकारियों को संगठित करके मानचित्र बनाया जाता है। इस प्रकार बने अंकित मानचित्र के आधार पर आगे की योजना बनाई जाती है। उदाहरण के लिए किसी स्थान के भूमि उपयोग जैसे कृषि, आवास, दुकान, उद्योग, धंधे आदि के परिवर्तन का अध्ययन करने के लिए अलग-अलग समय के जानकारियों की आवश्यकता होती है और प्रत्येक समय के जानकारियों को जीआईएस यानी जियोग्राफिकल इंफॉर्मेशन सिस्टम के द्वारा अलग-अलग समय का मानचित्र तैयार करके विश्लेषण करते हैं और इस प्रकार जो मानचित्र बनता है वो दिए गए स्थान के भूमि उपयोग में समय के साथ आए परिवर्तन को दर्शाता है। तो दोस्तों ये था आज का अध्याय। इसके बाद आइए अभ्यास प्रश्नों को देख लेते हैं। पहला प्रश्न है कि मानचित्र क्या है और मानचित्र के दो प्रयोग लिखिए। तो किसी भी स्थान का मानक चित्र मानचित्र कहलाता है। मानचित्र का प्रयोग गांव, कस्बा, जिला, राज्य और देश को मानचित्र के द्वारा दर्शाया जाता है। हम विश्व का अथवा इसके किसी एक भाग का मानचित्र तैयार कर सकते हैं और उससे विभिन्न जानकारियाँ पा सकते हैं। अगला प्रश्न है, मानचित्र में उत्तर दिशा किस ओर प्रदर्शित की जाती है? तो मानचित्र में उत्तर दिशा जो है ये ऊपर की ओर प्रदर्शित की जाती है। रूढ़ प्रतीकों का मानचित्र में क्या स्थान है? तो दोस्तों मानचित्रों में भवन, बांध, वृक्ष, नदियां, घाटियां, पठार आदि को दर्शाने के लिए जिन संकेतों अथवा अक्षरों, छायाओं, रंगों, चित्रों तथा रेखाओं का प्रयोग किया जाता है उन्हें रूढ़ प्रतीक कहते हैं। इन प्रतीकों के उपयोग के संबंध में एक अंतर्राष्ट्रीय सहमति है। रूढ़ प्रतीक कम स्थान में अधिक जानकारी प्रदान करते हैं और इनके प्रयोग से मानचित्र को आसानी से समझा जा सकता है। इनका अध्ययन करना आसान होता है। मानचित्रों की एक विश्वव्यापी भाषा होती है जिसे सभी आसानी से समझ सकते हैं। अगला है दोस्तों, सूर्य के माध्यम से चारों दिशाओं को बताइए और अपनी अभ्यास पुस्तिका पर लिखिए। तो सूर्य जिधर से निकलता है वो पूरब दिशा होती है, जिधर छिपता है उधर पश्चिम दिशा होती है। सूर्य के दिशा में या सूर्य के निकलने की दिशा में मुंह करके खड़ा होने पर दाएं हाथ की तरफ दक्षिण दिशा और बाएं हाथ की तरफ उत्तर दिशा होती है। मानचित्र तथा रूपरेखा चित्र में क्या अंतर है, अगला प्रश्न है। तो दोस्तों मानचित्र किसी भी स्थान का मानक चित्र मानचित्र कहलाता है और रूपरेखा चित्र यदि कोई मानचित्र पैमाना मानकर बनाया जाता है तो उसे रूपरेखा चित्र कहते हैं। इससे किसी स्थान के विषय में सही जानकारी जल्दी प्राप्त हो जाती है।
अगला प्रश्न है, मानचित्र में पैमाना क्या होता है? तो दोस्तों, पैमाना जो है वो मानचित्र का मापक या प्रदर्शक होता है। इसकी मदद से लंबी दूरियों को छोटी रेखाओं से, बड़े आकार को छोटे आकार में और धरातल के स्थानों की वास्तविक दूरी को कागज पर प्रदर्शित कर सकते हैं। सुदूर संवेदन या रिमोट सेंसिंग क्या होती है? तो सामान्यतः किसी दूर स्थित स्थान, वस्तु, घटना अथवा धरातल के बारे में बिना वहां गए सूचना अथवा जानकारी प्राप्त करना सुदूर संवेदन कहलाता है। अगला प्रश्न आइए देखते हैं दोस्तों, ये सही कथन में सही और गलत में गलत का निशान लगाइए। तो पहला है कि ग्लोब पृथ्वी का वास्तविक प्रतिरूप है, बिल्कुल सही है। दूसरा है कि सड़कें, रेल, कस्बों आदि के सही स्वरूप को मानचित्र के द्वारा दर्शाया जा सकता है, बिल्कुल सही है। दिक् सूचक यंत्र की चुंबकीय सुई सदैव उत्तर दक्षिण दिशा में ठहरती है, सही है। और मानचित्र का नीचे का सिरा उत्तर दिशा होता है, तो ये गलत है क्योंकि मानचित्र का नीचे का सिरा दक्षिण दिशा होता है और ऊपर उत्तर दिशा में। अब आइए ये जो है सूची एक का सूची दो से मिलान करिए। पर्वत और पठार ये भौतिक मानचित्र से दर्शाए जाते हैं। राज्यों की सीमाएं जो हैं वो राजनैतिक मानचित्र में प्रदर्शित की जाती हैं। वर्षा का वितरण, दोस्तों वर्षा का वितरण थीमेटिक मानचित्र के द्वारा और भूमि उपयोग के क्षेत्र ये भू राजस्व मानचित्र के द्वारा प्रदर्शित किया जा सकता है। तो इस तरह से आप सही मिलान कर सकते हैं। तो दोस्तों ये था आज का वीडियो UP Board के छठवें कक्षा की भूगोल की पुस्तक पृथ्वी और हमारा जीवन का अध्याय पाँच मानचित्रण यानी मैपिंग। इस अध्याय में आपने मानचित्र, इसकी आवश्यकता, मानचित्र के प्रकार, मानचित्र के घटक, मानचित्र में संकेतों का प्रयोग और मानचित्र का अध्ययन कैसे करते हैं इसके बारे में पढ़ा। साथ ही छठवीं कक्षा के विद्यार्थियों के लिए हमने अभ्यास प्रश्नों को सॉल्व किया और ये प्रश्न प्रतियोगी परीक्षाओं की तैयारी करने वाले छात्रों के लिए भी बहुत ही उपयोगी हैं। आप इन प्रश्नों को तैयार कर लीजिएगा। ये वीडियो आज का कैसा लगा और अध्याय आपको समझने में कैसा लगा हमें कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। वीडियो को लाइक करें, शेयर करें और इस channel Margdarshan For Civil Services को सब्सक्राइब करें। वीडियो देखने के लिए धन्यवाद दोस्तों, नमस्कार।